यहाँ कुकर की लग रही है सीटी और मैं बना रही हूँ बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।
आज की रेसिपी बहुत ही ख़ास है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मेरे घर में ना सबको बहुत पसंद आता है तो आप देख ही चुके होंगे मैं बना क्या रही हूँ, दाल और पकवान, जो कि घर में ना मेरे बहुत सबको पसंद है, खासकर मेरे ससुर जी को तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आज उनकी फरमाइश थी कि दाल पकवान क्यों ना पूनम बनाओ, काफ़ी दिन हो गया बनाया नहीं, तो मैं कहा चलो यार बनाती हूँ और आप सबके साथ ये रेसिपी भी मैं शेयर करती हूँ। क्रिस्पी करारे पकवान और ये टेस्टी सी चने की दाल।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ मैंने डेढ़ कप चने की दाल ली थी, जिसे मैंने जस्ट पंद्रह मिनट पहले ही अच्छे से वॉश करके सोक करके रखा था। आप हो सके तो ज़्यादा देर इसको सोक कीजिएगा तो आपको बनाने में कम टाइम लगेगा। तो कुकर में मैंने पूरी दाल डाल दी, उसी के साथ लगभग ढाई गिलास जितना मैं पानी डाल दे रही हूँ। तो उस हिसाब से आप पानी डालिएगा जितनी आप दाल उठा रहे हो, अच्छे से ये मतलब गल जाए। थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और हल्दी वन फोर टी स्पून जितनी और तीन टमाटर मिक्सर में पीसे हुए इसमें मैं डाल दूँगी। और साथ ही कुछ खड़े मसाले, दालचीनी का टुकड़ा आधा इंच का, दो लौंग और एक तेज पत्ता, ये डालने से ना दाल का फ्लेवर ना बहुत बढ़िया हो जाता है, तो आप ज़रूर डालिएगा ये तीनों खड़े मसाले, एकदम सिंपल से है। और कुकर का ढक्कन लगा लेते हैं।
तो मैंने कुकर का ढक्कन जो है लगा दिया है, बस अभी सीटी भी आने ही वाली है। तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पे छः सीटी लगवा लेती हूँ, क्योंकि मैंने दाल को ना बहुत ही कम देर सोक किया था। अगर आप एक घंटा भिगो रहे हो तो आपका मतलब चार सीटी में ही दाल जो है अच्छे से गल जाएगी। तो चलिए, जब तक हमारी दाल जो है बन रही है, सीटी लगने वाली है, तो आटा रेडी कर लेते हैं। तो मैं बना रही हूँ पकवान, तो वो ना मैदे का भी आप बना सकते हो, जो मेन तो मैदे का ही बनता है, और गेहूँ के आटे से भी आप सेम तरीके से बना सकते हो। तो ऐसा कुछ नहीं कि सिर्फ मैदा ही आपको यूज़ करना है इस रेसिपी में, गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये देखिए सीटी तो लग चुकी है, तो मैं थोड़ा सा ना इसको मीडियम हाई पे था अभी, तो मैं इसको थोड़ा सा मीडियम कर लेती हूँ और मीडियम फ्लेम पे और पाँच सीटी और लगवा लेती हूँ, मतलब टोटल छः सीटी लगवा लेती हूँ। और जैसे कि मैंने कहा कि मैदे का इस्तेमाल आप नहीं करना चाहते तो गेहूँ के आटे से आप ये पकवान ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारे से बनते हैं, जो कि घर में मेरे सबको बेहद पसंद है। लगी बातों बातों में दूसरी सीटी भी लग गई। <laughs> तो चलिए जल्दी से आटा लगा लेते हैं। चलिए आटा गूंदने के लिए मैं उठा ले रही हूँ परात और चलिए आटा गूंद लेते हैं।
तो मैं यहाँ मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ, दो कटोरी भर के मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैदे की जगह पे जैसे मैंने कहा आप गेहूँ के आटे से भी इसको बना सकते हो, लेकिन जो ट्रेडिशनल रेसिपी है ना वो मैदे से ही बनती है। लगभग एक छोटे चम्मच जितनी अजवाइन इस तरह से आप क्रश करके डालिएगा, मस्त सा फ्लेवर आता है और ज़रूर डालिएगा अजवाइन। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे और अजवाइन और नमक को ना मैदे में अच्छी तरह से हम मिक्सअप कर लेंगे। इसमें ना मोयन बिल्कुल भी नहीं डालेगा, काफ़ी लोग मैंने देखा है थोड़ा सा मोयन ऐड करते हैं, मोयन डालने से ना वो पकवान जो है ना एकदम ऑयली ऑयली से फील होते हैं। भले हम उसको डीप फ्राई करेंगे लेकिन ना ऑयली से फील होते हैं। तो आप मेरे तरीके से इसको ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही मज़ा आएगा आपको खाने में। तो बस पानी डालते हुए ना इसका आटा तैयार कर लेंगे, जिस तरह हम रोटी का आटा लगाते हैं।
तो आटा जिस लग जाए अच्छी तरह से, बस थोड़ा सा ना ऑयल लगा के और इसको वापस से थोड़ा सा मैं मसल ले रही हूँ और इसको ढक के छोड़ देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं, उसके बाद पकवान बनाएँगे। तो लगभग बीस मिनट हो चुका है और उधर दाल ना बन चुकी थी तो मैंने गैस को ऑफ़ कर लिया है और तड़का हम बाद में लगाएँगे। पहले पकवान सारे ना रेडी कर लेते हैं फ्राई करके और फिर गर्मा गर्म दाल में ना बढ़िया सा तड़का लगाएँगे। तो चलिए पकवान बनाने के लिए यहाँ पे सूखा मैदा लगाते हुए मैं इसको बेल ले रही हूँ।
इसको ना मैं एकदम पतला बेल रही हूँ, जो पकवान बनता है ना एकदम पतला सा रहता है, तभी वो एकदम क्रिस्पी करारा सा बनता है जब हम उसको फ्राई करते हैं।
तो जब ये अच्छी तरह से बिल जाए एकदम पतला सा, उसके बाद फॉक उठाइए और इस तरह से ना उसमें छेद कर लीजिएगा, ताकि जब हम उसको डीप फ्राई करेंगे ना तो एकदम पूरी की तरह फूले नहीं, एकदम फ्लैट करारा खस्ता सा बने। तो ये ज़रूर आप कीजिएगा, एकदम बढ़िया से फॉक से छेद बना लीजिएगा। और जैसे ही गर्म हो जाए तेल, आप उसमें डाल दीजिए पकवान और बढ़िया से फ्राई कीजिए। तो इसको आप मीडियम टू लो करते हुए थोड़ा फ्राई कीजिएगा, एकदम तेज़ आँच पे नहीं फ्राई करना है, नहीं तो ये जल्दी से ब्राउन हो जाएगा और ब्राउन ब्राउन से स्पॉट्स इसके ऊपर हो जाएँगे और जो दिखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो इसको अल्टाते पलटाते हुए मीडियम टू लो करते हुए मैंने इसको फ्राई कर लिया और कलर मैंने कुछ इतना ही रखा है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं किया है, इतना ही लाइट कलर रखा है। तो पकवान मेरे तैयार है। यहाँ पे देखिए दाल जो है ना बहुत अच्छे से बन चुकी है, इसको मैश नहीं करना है, बस ऐसे ही रखना है। अब चलिए दाल को जब आप तड़का लगाओ ना तो एक बोल में आप निकाल लेना जिसमें आप सर्व कर रहे हो, उसके ऊपर लाल मिर्ची आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। साथ ही थोड़ा सा वन फोर टी स्पून जितना गरम मसाला यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ और चटपटे फ्लेवर के लिए यहाँ पे मैं आमचूर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आधा चम्मच या एक चम्मच आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। आमचूर बहुत ही बढ़िया लगता है तो इसको मिस मत कीजिएगा। बारीक कटे हुए हरे धनिए डाल देंगे और बस एक तड़का लगा लेंगे इसके ऊपर, जिससे इसका फ्लेवर जो है ना बहुत ही बढ़िया सा हो जाएगा। तो मैंने एक चम्मच ऑयल गरम किया, उसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दिया, साथ ही वन फोर टी स्पून जितनी हींग डाल दी और तीन हरी मिर्ची स्लिट की हुई डाल दी उसमें। हरी मिर्ची को थोड़ा सा चीरा लगा लिया था और बस ये तड़का तैयार है। ये तड़के को इसके ऊपर हम डाल देंगे, एकदम गर्मा गर्म तड़का। और जब आप आपके यहाँ मेहमान आ रहे हो और आप सोच रहे हो कि कुछ हैवी सा नाश्ता बनाए तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस तरह से बोल में दाल डाल के ऊपर से तड़का लगाइएगा ना तो दिखने में भी बहुत मस्त लगता है जब आप उसको सर्व करती हो। तो ये दाल पकवान जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए थाली में इसको सर्व कर लेते हैं। और जब आप खाओ ना, इसे कटोरी में अपनी दाल निकाली तो उसके ऊपर प्याज प्याज बहुत मस्त लगता है। बारीक कटा हुआ टमाटर, थोड़े से हरे धनिया और डाल देते हैं और नींबू नींबू तो चाहिए ही चाहिए। दाल पकवान है तो ये चटपटा फ्लेवर जो है ना नींबू का, मस्त खट्टा सा फ्लेवर, ये तो चाहिए ही चाहिए। तो मेरे जो दाल पकवान है ना एकदम मस्त तैयार और मुंह में पानी आ जाए। आप में से किस किस को ये रेसिपी पसंद आ रही है कमेंट में यमी ज़रूर टाइप कीजिएगा।
मेरे दाल पकवान बनकर बिल्कुल तैयार है, तो मैं इसको एंजॉय कर रही हूँ। आप भी जल्दी से बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।